एक बार फिर से मैंने niyojit teacher news 2.0 में आप सभी शिक्षक साथियों का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे एसएस मद से वेतन भुगतान होने वाले जिला की सूची, यानी आज जिस जिस जिला में वेतन आज से कल में हो जाएगा उसका अपडेट हम आपको बताएंगे। तो पूरी जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और Facebook पेज को फॉलो कर लें ताकि शिक्षा विभाग से हर खबर आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो आइए देखते हैं वीडियो को विस्तार से। जैसा कि आपको बता दें कि पश्चिमी चंपारण जिला से मिली जानकारी के अनुसार चेक कट गया है एसएस मद से और आज बैंक को भी उपलब्ध करा दिया जाएगा। साथ में आज से कल में इसका वेतन भी भुगतान हो जाएगा और जीओवी मद का पूर्व में वेतन भुगतान हो चुका है। और आपको बता दें पूर्वी चंपारण जिला से मिली जानकारी के अनुसार सभी प्रक्रियाएं पूर्ण कर ली गई है। एसएस मद से वेतन पाने वाले सभी शिक्षकों के लिए आज हर हाल में देर संध्या तक वेतन भुगतान हो जाएगा। वहीं सहरसा जिला से मिली जानकारी के अनुसार आपको शनिवार को ही वेतन भुगतान होने वाला था, लेकिन किसी कारणवश नहीं हो पाया। लेकिन आज देर संध्या तक एसएस मद तथा जीओवी मद दोनों मद से वेतन पाने वाले सभी शिक्षकों का वेतन भुगतान माह सितंबर का हो जाएगा। वहीं भागलपुर जिला से मिली जानकारी के अनुसार आपको बता दें कि राशि पास हो गया है एसएस मद से वेतन पाने वाले सभी शिक्षकों का और आज से कल में इसका निश्चित रूप से वेतन भुगतान हो जाएगा। वहीं सीतामढ़ी जिला से मिली जानकारी के अनुसार जितने प्रखंड का विपत्र जमा हो गया है सभी का विपत्र बैंक को उपलब्ध करा दिया गया है और उम्मीद है कि आज से ही वेतन भुगतान की प्रक्रिया चालू हो जाएगी। वहीं रोहतास जिला से मिली जानकारी के अनुसार विपत्र बैंक में चला गया है, इसका भी वेतन भुगतान आज से कल में निश्चित रूप से हो जाएगा। वहीं आपको बता दें कि जमुई जिला से मिली जानकारी के अनुसार पूर्व के वीडियो में भी मैंने अपडेट किया था कि वहां पर भी सभी प्रक्रियाएं पूर्ण कर ली गई है। आज से कल में इसका वेतन भुगतान निश्चित रूप से कर दिया जाएगा। साथ में आपको वैशाली जिला में भी बुधवार तक निश्चित रूप से एसएस मद से वेतन पाने वाले शिक्षकों का वेतन भुगतान हो जाएगा। औरंगाबाद, मधुबनी सभी जिला में वेतन भुगतान होने की पूर्ण संभावना है। तो वीडियो में इतना ही। वीडियो में लास्ट तक बने आने के लिए धन्यवाद। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को एक लाइक और करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। इस तरह का शिक्षा विभाग से लेटेस्ट अपडेट।